किसान भाइयों नमस्कार, मैं हूं आपका दोस्त सुनील मलिक और आप देख रहे हो अपना मनपसंद YouTube channel agriculture expert. आज की इस वीडियो में किसान भाइयों के लिए लेकर के आया हूं गेहूं की खेती से जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। पिछले दो तीन दिनों से बहुत सारे किसान भाइयों का एक कॉमन सवाल सामने आया छोटा सा कि गेहूं की फसल में KhadPaniLaganesePahleDaleYaBaadmeं। हालांकि दोस्तों ये सवाल सुनने में आपको बड़ा ज़रूर अटपटा लगा होगा कि ये भी कोई पूछने वाली बात है, लेकिन इसके पीछे भी लॉजिक होता है। किसान भाई अपने दिमाग का प्रयोग करें तो अपने आप आपको इसका जवाब मिल जाएगा। किसान साथियों, फसल चाहे कोई भी हो, उसमें आप खाद यदि पानी लगाने से पहले डालते हैं तो वो अच्छे तरीके से काम करेगी, क्योंकि आप देख सकते हैं जैसे ही आप खाद का छिंटा लगाते हैं, खड़ी फसल में टॉप ड्रेसिंग करते हैं, तो उसके बाद यदि पानी देंगे तो वो खाद पानी के साथ मिक्स होकर के सभी पौधों में पर्याप्त रूप से फैल जाएगी, यानी पौधों को ज़रूरत के अनुसार खाद मिल जाएगी। लेकिन यदि आप पहले पानी लगाने के बाद अगले दिन खाद का छिड़काव करते हैं तो वो खाद कहीं ना कहीं जहाँ पे भूमि असमतल है, यानी थोड़ी ऊंची ज़मीन है, वहाँ पे पर्याप्त खाद नहीं मिल पाएगी। दूसरा, जैसे आप देख सकते हैं यूरिया भी दो फॉर्म में आती है, एक बारीक आती है, दूसरी थोड़ा मोटा दाना होता है। अगर मोटे दाने वाली यूरिया अगर अपने पानी के बाद में डालते हैं तो वो घुलने में थोड़ा टाइम लेती है और कहीं कहीं जगह पे रुक भी जाती है, पूरा घुल भी नहीं पाती। तो ऐसे में किसान भाई कोई भी फसल हो, पानी के साथ यदि आप खाद डालते हैं तो पानी लगाने से पहले खाद का छिड़काव करके बाद में उसके बाद पानी देंगे तो वो पानी के साथ मिक्स होकर पूरी फसल में पर्याप्त रूप से और एक समान खाद मिलेगी। दूसरा फ़ायदा ये भी है कि यदि आप पानी से पहले खाद डालते हैं तो उसका रिजल्ट भी आपको जल्दी देखने को मिलता है, यानी वो पौधे को जल्दी प्राप्त हो जाती है और उसका तुरंत प्रभाव से असर आपको देखने को मिल जाएगा। यानी यदि आपकी फसल में पीलापन इत्यादि है तो दूसरे तीसरे दिन ही आपको उसका रिजल्ट मिल जाएगा। उम्मीद है आपको अपने सवाल का जवाब मिल गया होगा। अगर आपको ये जानकारी पसंद आए तो इसे अधिक से अधिक लाइक व शेयर जरूर करें और किसान भाइयों जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि भविष्य में भी आपको खेती किसानी से जुड़ी हर एक महत्वपूर्ण अपडेट सबसे पहले प्राप्त हो। Thank you.